जय हिंद दोस्तों, तो आइए दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है और आज के वीडियो में हम जानेंगे कि नवंबर से पढ़कर आप 95% कैसे लाएं, ठीक है। तो उसी चीज के बारे में आज हम पूरा डिटेल्स में बताएंगे। दोस्तों, अगर आपका भी सपना है कि हम बोर्ड एग्जाम में टॉप करें और टॉपर लिस्ट में आपका भी नाम हो, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ये वीडियो आज का लास्ट वीडियो है और ये अंतिम मौका है आप लोगों के लिए। और दोस्तों एक एक चीज को अगर बारीकी से समझ लेते हैं तो हम उम्मीद करेंगे कि आप लोग का नाम भी टॉपर लिस्ट में होगा, ठीक है। तो चलिए, अगर <clears throat> बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए हम बातें कर रहे हैं, ठीक है, तो जैसा कि आपके सामने कुछ समय दिया हुआ है, जैसे यहाँ पर दिया हुआ है जुलाई, तो जुलाई तो मान लीजिए आपका चला गया, अगस्त चला गया, सितंबर चला गया, अक्टूबर चला गया, तो अब आप इतने कम समय में कैसे तैयारी करेंगे, तो इसी चीज के बारे में आज हम पूरा कंप्लीट बताएंगे। और आप लोग भी टॉपर बन सकते हैं इतने कम समय में तैयारी करके। देखते हैं कि टॉपर का जो रूल होता है, तैयारी करने का नियम होता है, वो कैसा होता है, वो भी आज देखेंगे। तो आज का जो हमारा टारगेट रहेगा वो रहेगा नवंबर से पढ़कर 95% कैसे लाएं। दोस्तों ये वीडियो क्लास 10th और 12th दोनों स्टूडेंट के लिए है और आप लोग पूरा वीडियो को जरूर देखें। दोस्तों कहते हैं कि मौका सबको मिलता है ना, मौका सबको मिलता है, मौका सबको मिलता है और आप लोगों के लिए भी एक मौका है और ये लास्ट मौका है। तो आप भी टॉपर बन सकते हैं, आप भी टॉपर बन सकते हैं। कब? जब ये पूरा रूल को आप फॉलो करेंगे। तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है, क्योंकि आज का जो ये 5 मिनट का वीडियो है ये आपको 95% मार्क्स देगा। और दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि 2-4 मिनट जो है इसे छोड़ देता है और स्टूडेंट सोचता है कि पता नहीं ये बकवास कर रहा है, लेकिन बकवास नहीं है दोस्तों, आज का वीडियो ही इंपोर्टेंट खास आप लोगों के लिए है। तो चलिए दोस्तों, ये केवल 5 मिनट का वीडियो आपको 95% कैसे दिलाएगा उसको हम समझते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे टॉपर के लिए। टॉपर क्या करते हैं, टॉपर क्या करते हैं और कैसे बनते हैं, इसके बारे में पहले हम समझेंगे, ठीक है। क्या आप भी टॉपर बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकते हैं, 100% बन सकते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या होता है, कभी-कभी आप जैसा कि जानते हैं टॉपर भी एक स्टूडेंट है और आप लोग भी एक स्टूडेंट हैं। टॉपर के लिए भी सेम बुक रहता है, आप लोगों के लिए भी सेम बुक रहता है, सेम कॉपी रहता है टॉपर के लिए भी, आप लोगों के लिए भी। सेम टीचर, सेम टीचर भी रहते हैं, एग्जामिनर जो होते हैं, ठीक है। और जहां से भी पढ़ते हैं, पढ़ाई तो सभी जगह का सेम ही होता है। आपके पास भी 2 हाथ है, 2 पैर है, उनके पास भी 2 हाथ और 2 पैर होते हैं, और साथ ही साथ पेपर भी सेम होता है, लेकिन वो क्या करता है, टॉप कर जाता है और कुछ स्टूडेंट टॉप नहीं करता है। इसके पीछे का रीजन क्या है उसको समझते हैं। क्या वे लोग प्रिपरेशन यानी कि तैयारी वो शुरू से करते हैं, क्या वे प्रिपरेशन जो है शुरू से करते हैं, या उनका डेली कंसिस्टेंसी जो है वो हमेशा बना रहता है और वे लगातार मेहनत करते हैं।
हर एक चीज का एक एक सॉल्यूशन है मेरे पास, समझिएगा। यही सब चीज होता है, आप भी स्टूडेंट हैं, समझते होंगे एक एक चीज को। तो आज जो सफलता का मंत्र है उसको जरा गौर से समझिएगा। और आज का जो वीडियो है ना, ये उन्हीं स्टूडेंट के लिए है जो कम समय में वो चाहते हैं कि टॉपर बने, जिनका तैयारी कम हुआ है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और समझेंगे कि टॉपर का क्या रोल होता है, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग सोच रहे होंगे तो सर हम क्या करें, नहीं, टॉपर अगर वैसे करता है तो हम टॉप कैसे करें। आपको आराम से रहना है, घबराना नहीं है, चीजें को समझिए एक एक करके। पूरा चीज अगर समझ जाते हैं तो आप खुद से इतना तैयारी करेंगे कि टॉपर बनेंगे। टॉपर तो हम क्या करें, हमेशा बुक लेकर बैठे रहें। हम ऐसा नहीं कहते हैं कि आप हमेशा बुक लेकर बैठे रहें, नहीं, ऐसा नहीं करना है। खेलना घूमना एकदम बंद कर दे, जी नहीं, ये भी करना है, ये भी करना है। देखिए दोस्तों, आज का जो कड़वी सच्चाई है उसको हम समझते हैं। 8 से 10 घंटा हमेशा पढ़ते रहेंगे तो आप 70 से 80% ही मार्क्स अचीव कर पाएंगे। सही बात हम कह रहे हैं, ये सच्चाई है। अगर आप 10 से 12 घंटा पढ़ते हैं उससे कोई मतलब नहीं। पढ़ने का भी एक तरीका होता है ना कि आप एक घंटा में क्या पढ़ रहे हैं। तो देखिए ये होता है स्मार्ट वर्क, और स्मार्ट वर्क ही टॉपर करता है। वो 3 से 4 घंटा ही केवल पढ़ाई करेगा, साथ ही साथ सभी काम को भी करता है और 95% वो लेकर आता है। समझ रहे हैं ना, समझ रहे हैं एक एक चीज को ना। तो ये होता है पढ़ने का तरीका। अब आगे चलिए, अब आगे समझेंगे कि आपको तैयारी कैसे करना है और आपको 95% कैसे लाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बता दें कि सबसे पहले किसी भी काम को करने से पहले आप उसके लक्ष्य को लक्ष्य को टारगेट बनाइए। जैसा कि यहां पर लिखा है सेट योर गोल, आपका गोल क्या है, आपका लक्ष्य क्या है, आप कितना प्रतिशत चाहते हैं, 70%, 80% या 95%। हालांकि यहां पर हम बता रहे हैं 95% के लिए तो खास करके यही स्पेशल होगा, ठीक है। नहीं मतलब एक बता रहे हैं कि 70 या 80 या 95 एक टारगेट लेकर चलना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहला तो टारगेट हो गया। अब 2 नंबर में देखिए बेस्ट टाइम टेबल। आप एक ऐसा टाइम टेबल बनाएं जो रोज फॉलो कर सके। अब ऐसा नहीं कि आज हम बना लिए हैं, 1 से 2 दिन चला, फिर 3 से 4 दिन चला, लेकिन आगे ये च, आगे चल ही नहीं रहा। नहीं, ऐसा नहीं करना है। टाइम टेबल ऐसा बनाना है जो आप रोज फॉलो करें और अपने हिसाब से बनाइए। जब भी आपको समय मिले उसके हिसाब से काम कीजिए। और टाइम टेबल जो होना चाहिए वो ऑल सब्जेक्ट का होना चाहिए, ये भी याद रखिए। ऐसा नहीं कि एक सब्जेक्ट का, नहीं, ऑल सब्जेक्ट का, ठीक है। आगे हम बताएंगे कि अगर किसी भी सब्जेक्ट में आप कमजोर हैं तो उसको स्ट्रांग कैसे करना है। कहते हैं कि मेहनत के आगे रिजल्ट को भी झुकना पड़ेगा। सही बात है, अगर आप सही से मेहनत करते हैं तो रिजल्ट झुकेगा।
400 क्या 400 पार होगा, ये हमेशा आप एम बना लें। अगर आपका सपना है टॉपर बने, माता पिता का नाम रोशन करें, तो निश्चित रूप से आप मेहनत करते होंगे और करते हैं, और ये सारा चीज अगर करते हैं तो टॉपर लिस्ट में नाम आएगा। चलिए अब आगे जानते हैं कि आप लोगों को करना क्या क्या है। दोस्तों यहाँ पर कुछ बातें हैं जिनको जानना बहुत जरूरी है। सबसे पहले देखिए, आपको सिलेबस जान लेना चाहिए कि सिलेबस क्या क्या है, हर विषय में कितने चैप्टर हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, चैप्टर से कितने मार्क्स का पूछा जाता है ये भी पता होना चाहिए, सारा चीज प्लानिंग के साथ होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर है एक कमजोर और एक मजबूत सब्जेक्ट। हालांकि जैसे वैसे तो हिंदी और इंग्लिश में आप स्ट्रांग ही रहिएगा, हमेशा सभी रहता है। प्रॉब्लम करता है फिजिक्स, मैथ, और इधर देखिए साइंस में तो फिजिक्स आ ही गया, ठीक है, जो भी अदर सब्जेक्ट है। तो जो सब्जेक्ट कमजोर है उसको आप ज्यादा समय दें, सीधी सी बात है, खुद स्ट्रांग हो जाएगा। जो आपका स्ट्रांग है उस पर थोड़ा कम समय दें और इसमें से समय निकालकर आप इस सब्जेक्ट में जो सब्जेक्ट आपका कमजोर है, तो इससे क्या होगा कि वो सब्जेक्ट स्ट्रांग होगा, ठीक है। चलिए अब आगे कुछ इंपॉर्टेंट बात है उसको पहले समझ लेते हैं। दोस्तों ये महत्वपूर्ण बातें इसलिए है, हम बता दें कि टॉपर क्या करता है उसको समझिएगा। टॉपर जो होता है ना, वो एनसीईआरटी बुक तो फॉलो करता है, साथ ही साथ थ्री ईयर का पेपर भी वो क्या करता है कि सॉल्व करता है। आप भी करें, आप भी ये चीज करें। दिन भर स्कूल एंड कोचिंग नहीं जाना है, ये चीज हमेशा याद रखें, क्योंकि अब समय नहीं है आपके पास जो स्कूल और कोचिंग जाइएगा। जितना पढ़ चुके हैं कंप्लीट तैयारी करते रहिए। सेल्फ स्टडी आपका सौ परसेंट होना चाहिए, ये चीज हमेशा ध्यान रखें। सेल्फ स्टडी ही आपका सबसे बड़ा हथियार बनेगा वहां पर। आपको डेली का टारगेट सेट करना है, कितना आपको काम करना है, ये चीज हमेशा सेट कर लें। दोस्त पढ़ने वाले बनाओ, दोस्त पढ़ने वाला होना चाहिए। अभी एग्जाम के लिए बात करें, जब तक एग्जाम है ज्यादा करके आप पढ़ने वाले स्टूडेंट से दोस्ती करें ताकि क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करने में मजा आए, ठीक है। सिर्फ बुक को खोलकर देखना नहीं है, होता है ना कभी कभी बुक खोलकर देखते रहता है, हाथ में पता चलता है मोबाइल है, यूट्यूब खुला हुआ है, फेसबुक खुला हुआ है, ये देख रहा है। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉपी पर खुद से प्रैक्टिस करना है, ज्यादा करके आप खुद से प्रैक्टिस कीजिए, ज्यादा बेहतर होगा, ज्यादा लाभदायक होगा आप लोगों के लिए। तो ये चीज आपको भी करना है, ठीक है। चलिए अब आगे जो है आज का लास्ट इंपोर्टेंट उसको पहले समझ लेते हैं। दोस्तों अब आपको टॉपर कैसे बनना है उसको समझिए। देखिए सबसे पहले थ्री ईयर का आपको पेपर कंप्लीट करना है, जो भी समय बचा है इतने समय में कर सकते हैं। इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर करें, जो पढ़े हुए हैं वो सारा कर लें। प्रीवियस ईयर पेपर जरूर करें, पिछले साल का जो भी पेपर है वो देखें ताकि आपको समझ में आए कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। इंपोर्टेंट जो भी नोट्स बनाए हैं उसको सही ढंग से तैयारी करते रहें, ठीक है। अब आगे देखिए, सेल्फ स्टडी आपका लगातार होना चाहिए क्योंकि यही तो सबसे बड़ा हथियार बनेगा आपका। क्वेश्चन आंसर करते रहें, मॉडल पेपर जरूर करें, क्वेश्चन बैंक जरूर करें, ये सारा चीज करें। और कब तक करें, अंतिम के महीने तक ये करते रहें। अगर ये कंप्लीट करते हैं तो टॉपर बनने से कोई नहीं रोक सकता। अब साथ ही साथ क्या करना है कि जो भी सब्जेक्ट है जिसमें फॉर्मूला है वो सारा फॉर्मूला याद कर लें, क्योंकि फॉर्मूला पर आधारित भी क्वेश्चन आता है। चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो होते हैं उनको भी पढ़ लें, जो बार बार रिपीट करता है क्वेश्चन उसको पढ़ लें। टेस्ट पेपर तो देना ही है, जितना टेस्ट दीजिएगा उतना आप स्ट्रांग बनिएगा। और रिवीजन तो रोज करें, रिवीजन जितना करिएगा उतना समझिए आप फायदे में हैं। और सभी विषय का, सभी विषय का ऑब्जेक्टिव रोज याद करें, जितना भी ऑब्जेक्टिव है उसको रोज याद करते रहें। और शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन तो रोज याद करें ही करें, क्योंकि ये क्वेश्चन आएगा ही। और दोस्तों इस तरह से आप तैयारी करेंगे तो 95% लाने से कोई नहीं रोक सकता है। और यही आप लोगों के लिए डेली टॉपर का रूटीन होता है, जो कि हम आज आप लोगों को बता दिए हैं। और उम्मीद करेंगे कि आप लोग नवंबर से पूरा इसी तरह से तैयारी करिएगा और आपका भी नाम टॉपर लिस्ट में हो। हम दुआ करेंगे भगवान से कि आपका भी नाम टॉपर लिस्ट में आए और आप भी अपने माता पिता का नाम रोशन करें। तो दोस्तों आज का वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि आने वाले सभी वीडियो आपको मिलता रहे। ठीक है दोस्तों, तो मिलेंगे दोस्तों एक शानदार वीडियो के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।